नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग टेकन शूशल चैनल में आपका स्वाजत है दोस्तों आज मैं आपको बताने वालूँ एक ऐसी चीज जो आपके बहुत ही काम आ सकती है अगर आप स्मार्टफॉन का इस्तमाल करते हैं या आपका कोई अच्छा सा मोवाइल है तो उसमें जो कैमरा होता है उसमें जब आप सेल्फी लेते हैं तो मिरर इमेज आ जाती है यानि की टेक्स उल्टा दिखाई देता है जैसे की कहीं पर डॉक्टर लिखा हुआ है और अगर आप सेल्फी लेते हैं तो वो बिल्कुल वैसा इमेज बन जाती है जैसा की आप सीसे में पिश्चान हो जाते हैं कि आपने कुछ ऐसी टेक्स है जो कुछ लिखा हुआ है दिवाल पे उसके साथ अगर सेल्फी लिए है तो उसकी मिरे इमेज बन जाती है जिसको कहते हैं टेक्स्ट उल्टा यानि अक्छर उल्टे होते हैं तो इस अक्छर उल्टे को कैसे बंद करें यह एक सेटिंग होती है जो की बंद करनी पड़ती है आपको अपने स्मार्ट फॉन में तो यह सेटिंग कहां पर होती है कैसे करते है इस वीडियो मैं यही बताने वाला हूं देखी मेरा ही वीडियो सुरू से लेकि लास्ट तक और चैनल को सबस्क्राइब करने के बाद ब सेटिंग खोलनी है तो यहां पर मैं उधारन ले रहा हूं Redmi Note 7 Pro की तो यह Redmi Note 7 Pro है सब भी फॉनों में यह सारी सेटिंग होती है आपको सेटिंग में जाना है और आपको देखना है कहां पर लिखा हुआ है mirror front camera तो यहां पर यह लिखा हुआ है mirror front camera यह आगे इसके off लिखा हु खुझ से off कर दिया था by default यह on आता है सबी फॉनों के अंदर में जो front camera से selfie लेते हैं उसमें mirror image option on आता है यानि आप जो भी लिखा हुआ है उसकी photo खीचेंगे तो वो बिल्कुल उल्टा दिखाई देगा photo खीचने के बाद तो उसको बहुत से लोग बंद करना चाहते हैं तो mirror front camera image कहीं पर भी लिखा हुआ है वह आप सर्च कर लीजे camera के अंदर setting में जाएंगे और फिर देख लेंगे तो यहाँ पर मैं इस पर click करता हूँ तो यहाँ पर मैंने इसे off कर रखा है by default यह on रहता है on में on लिखा रहेगा जब off करेंगे तो off हो जाएगा ठीक है तो यहाँ से जब चाहें जब आप mirror image को on कर सकते हैं off कर सकते हैं यानि text जो उल्टा लिखा होता है या अक्छर जो उल्टे लिखे होते हैं उसको बंद कर सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like कर दीजिए वीडियो को share कर दीजिए चैनल को subscribe कर लीजिए और comment करके बताएए आपको वीडियो कैसे लगी थैंकि दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में